Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Allahabad university non teaching post जिनके रिज़ल्ट जारी हो चुके हैं, उनकी नेक्स्ट प्रोसेसिंग क्या होगी, क्या प्रक्रियाएँ होंगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, ज्वाइनिंग की, तो उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। और इसके बाद भी अगर आप सबके कोई डाउट रहते हैं तो आज लाइव शाम को पाँच बजे आप जुड़कर सेशन में अपनी क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। अगर आप वहाँ पे नहीं जुड़ सकते तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, उसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो में चीज़ें बता दी जाएंगी। देखिए, इस रिज़ल्ट को लेकर एक आज न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ आई है। आइए हम उस न्यूज़ को पहले देखते हैं कि वो न्यूज़ क्या है। आप न्यूज़पेपर में देख पा रहे होंगे, लिखा हुआ है इलाहाबाद विश्वविद्यालय को मिले 35 शिक्षक और 361 कर्मचारी। तो टोटल जितने भी रिजल्ट फाइनल हुए तो सबको मिला के लिखा हुआ है तीन सौ इकसठ कर्मचारी मिले हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय को। देखिए, आप सभी लोगों के मैंने चीज़ें देखी, कमेंट्स भी देखे आप सबके। मैक्सिमम कैंडिडेट का यही रहा है कि उनके नंबर अच्छे थे लेकिन उनका नहीं आया है लिस्ट में नाम और फाइनल में नहीं हुआ है, करप्शन है, सब कुछ है। देखिए, सिर्फ अगर हम इसी भर्ती की बात ना करके और भी देखें तो ये समस्याएं हर एक वैकेंसी को लेकर है। फ़िलहाल जो चीज़ें सामने आ चुकी हैं, रिज़ल्ट आ चुका है, तो हमें उसको ही देखना है, क्योंकि अगर आप कोर्ट में जाएंगे या कुछ भी करेंगे तो चीज़ें होंगी, लेकिन आप लोगों से ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता इस चीज़ को। जितने भी कैंडिडेट हैं, आप जितने भी एग्ज़ाम देते हैं, हर एक एग्ज़ाम की यही कंडीशन है। तो चाहे वो इलाहाबाद हाई कोर्ट का ही क्यों ना एग्ज़ाम होता हो या अदर कुछ भी, तो होती है चीज़ें। फ़िलहाल अगर आप लोग अपने स्तर से ये चीज़ें करना चाहें तो कर सकते हैं, वो आपका अधिकार भी होता है कि आप अपने चीज़ों को जान सकते हैं, अपने मार्क्स को भी देख सकते हैं। तो अगर आप लोग चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। आइए हम अब बात करते हैं इस न्यूज़ को। देखिए, इलाहाबाद विश्वविद्यालय को दो सौ इकसठ नए कर्मचारी और पाँच विभागों को पैंतीस नए शिक्षक मिले हैं। शनिवार को कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव की अध्यक्षता में हुई कार्य परिषद की बैठक में शिक्षक एवं कर्मचारी भर्ती का जो है लिफाफा खोला गया। इन्हें जल्द ही नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। तो जितने लोग नेक्स्ट प्रोसेस को देख रहे हैं तो यहाँ पे देखिए लिखा है कि इन्हें जल्द ही क्या होगा, नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तो चाहे वो आप MTS के कैंडिडेट रहे हों या अदर के, आपके इंटरव्यू नहीं होने वाले हैं। और एक चीज़ और, कुछ कैंडिडेट ये भी कह रहे थे कि जैसे मैंने बोला था कि आठ गुना कैंडिडेट क्वालिफाई कराई जाएंगे। देखिए, जितने एग्ज़ाम के रिजल्ट पहले आए थे सब में ऐसा था, तो बाद में नहीं आया तो अच्छी बात है। जितने सीट थी टोटल तो उतने ही, जैसे नब्बे सीट था तो टोटल इतने ही लोगों को क्वालिफाई कराया गया है। अभी मैं आपको उस नोटिफिकेशन को भी दिखाऊंगी कि आपको क्या चीज़ें वहाँ पे चाहिए। फ़िलहाल आगे देखते हैं, इन्हें जल्द ही नियुक्ति पत्र दिया जाएगा।
इलाहाबाद विश्वविद्यालय में डेढ़ वर्ष के भीतर शिक्षकों और कर्मचारियों के पाँच सौ अड़तीस पदों पर भर्ती हुई है, जो कि एक रिकॉर्ड है। यह पद दशकों से खाली पड़े थे। शिक्षकों की पैंतीस पदों पर भर्ती के साथ ही नियुक्तियों की संख्या बढ़कर तीन सौ सतहत्तर हो गई है। आपको मैं बता दूँ कि सिर्फ़ इतने ही पद नहीं खाली हैं, और भी खाली हैं, लेकिन फॉर्म आपके इतने ही आए थे। आगे देखिए, जिन पाँच विभागों में नई भर्तियाँ हुई हैं, उनमें आपके भूगोल में शिक्षक के चौदह पद, पर्यावरण अध्ययन के चार, संगीत में दो और फैमिली एंड कम्युनिटी साइंसेज में एक और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में चौदह पद शामिल थे। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं कि जो आपके रिजल्ट आए हैं कुल मिला के इसमें यही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। आपकी मेन जानने वाली बात ये थी कि इसके लिए जल्द ही नियुक्ति पत्र दिया जाएगा यहाँ से। और ये जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है न्यूज़पेपर, अगर आपने ना देखा हो तो मैं इसको टेलीग्राम पे भी सेंड कर दे रही हूँ, आप वहाँ से भी देख लीजिएगा। आइए अब हम नोटिफिकेशन में चलते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस को। देखिए, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये आपके नोटिफिकेशन है जब आपका फॉर्म आया था। यदि किसी के पास ये नोटिफिकेशन ना हो तो भी आप बता सकते हैं, मैं इसको भी आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। ये सिर्फ आपको इसलिए दिखाया जा रहा है कि देखिए जितने भी एग्ज़ाम हुए थे उनके जैसे देखिए मल्टीटास्किंग के हैं नाइन्टी पद थे, आप देखेंगे कि जनरल कैटेगरी में थर्टी फाइव ही कैंडिडेट के नाम है, फिर से चेक करिएगा थर्टी फाइव है, तो वो नंबर के अकॉर्डिंग ही होगा जो भी चीज़ें होंगी, क्योंकि फ़िलहाल तो उसमें बताया ही नहीं गया है कितने नंबर थे। और ये तो ज़रूर है कि उनको नंबर तो बताना ही चाहिए था, यहाँ तक कि अगर जिन कैंडिडेट को उन्होंने फ़ेल किया है, जिनको नहीं क्वालिफाई करा, उनके नंबर तो पता ही होने चाहिए थे। अगर ऐसा होता तो ज़्यादा बेहतर होता फ़िलहाल। और कुछ कैंडिडेट ये भी वेट कर रहे हैं कि क्या वेटिंग लिस्ट भी आएगी इसकी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जो इनको करना था ये कर चुके हैं, अब इसमें कुछ भी कोई लिस्ट नहीं आने वाली है, कोई वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी। जो उनका रिजल्ट आना था उनका फाइनल हो चुका है। अब जो एग्ज़ाम रह गए थे उनके अब नोटिस देखने को मिलेंगे आपको जल्दी, दो तीन दिन में, जिस तरीके से लग रहा है कि आ जाएगी नोटिस कि नेक्स्ट एग्ज़ाम कब होगा। तो जितने लोग इसमें जैसे आपके मल्टीटास्किंग स्टाफ रहे हों, या तो लाइब्रेरी अटेंडेंट, लाइब्रेटरी अटेंडेंट के कैंडिडेट हो, डेटा एंट्री ऑपरेटर हो, अदर जितने लोग भी थे इसमें, उन लोगों को सेकंड स्टेप आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए मैं आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर बता दूँ कि जो आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई थी उसमें कुछ आपके क्या थे, एसेंशियल क्वालिफिकेशन में होता है, वो चीज़ें आपको करनी है। कुछ कैंडिडेट ने ये भी कमेंट किया था कि जैसे उन्होंने बीसीए किया है और डेटा एंट्री ऑपरेटर के, कि क्या उनको ओ लेवल मस्ट है या नहीं, अगर उसमें लिखा हुआ है तो आपको उस जगह ले जाना चाहिए पड़ेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। और रही बात अब आपको कुछ नहीं करना है, वो यूनिवर्सिटी की तरफ से ही आपको मेल पर या आपका जहाँ पर भी उनके पास डिटेल होगा, मोबाइल नंबर होंगे या ईमेल आईडी होगी, वहाँ पर आपको मैसेज खुद ही जाएगा, ठीक है, नियुक्ति पत्र को लेकर और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वो डायरेक्ट वहीं पर किया जाएगा।
ठीक है? अब देखिए, जैसे यहाँ पे हम डेटा एंट्री ऑपरेटर की बात करें तो डेटा एंट्री ऑपरेटर में देखिए, <clears throat> यहाँ पर आपको लिखा था बीसीए हो और देखिए बीसीए और ग्रेजुएशन विद पीजीडीसीए और बीएससी इन कंप्यूटर सीएस मतलब कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग आईटी और बीबीए। देखिए जहाँ जहाँ और लगा है मतलब इसमें से कोई एक होना चाहिए, ठीक? इन सब के बाद इसमें लिखा हुआ है कि O level DOEACC after graduation from a recognise university मतलब आपके पास डोएक की भी मतलब होना चाहिए सर्टिफिकेट। उसके बाद आ, आपको ये सब चीज़ों की नॉलेज और कंप्यूटर का अलग से कोई सर्टिफिकेट टाइपिंग के लिए या कुछ ऐसा नहीं चाहिए। इसी प्रकार से सभी के थे, ठीक है। और अभी तो हिंदी टाइपिस्ट का हुआ नहीं है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के तो अभी टाइपिंग होने हैं, हम आगे देखते हैं। अब जैसे देखिए यहाँ पर है आपका लेबोरेटरी असिस्टेंट का है, तो जितनी चीज़ें इसमें मांगी गई हैं आपकी डॉक्यूमेंट के लिए पहले से लिखी हुई थी मेंशन, वो आपको आपके पास होनी चाहिए। एक बात मैं आपको और बता दूं, जितने लोगों का भी सिलेक्शन हुआ है, जब ये फॉर्म आपने फिल किया होगा तभी आपकी कास्ट सर्टिफिकेट और ये सब चीज़ें तभी से वैलिड होती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है आपने अभी नया बनवा लिया है तो सारे डिटेल्स अपने एक जगह पे फाइल में सब करके रख लीजिए, क्योंकि आपके जितने सर्टिफिकेट मार्कशीट डिग्री होंगी, देखिए आप जब ग्रेजुएशन करते हैं तो आपकी जो डिग्री मतलब मिलती है वो बाद में मिलती है यूनिवर्सिटी से, यदि ना हो तो उसको आप ले लें जहाँ से भी आपने किया हो। और आपकी आईडी होनी चाहिए, फ़ोटोग्राफ होनी चाहिए, नॉर्मल चीज़ें जो डॉक्यूमेंट में लगती हैं आपको वही लगेंगी। कुछ एक्स्ट्रा अगर आपको लगेगा तो वहाँ पे आपको खुद ही बताया जाएगा कि आपको क्या लाना है। उसके लिए जब आपकी ज्वाइनिंग होने वाली होगी तो आपको चीज़ें बताई जाएंगी, ठीक है। और इसमें हम आगे बात करने वाले हैं, देखिए यहाँ पर है आपका। और एक चीज़ और कि जिसके भी एग्ज़ाम अभी नहीं हुए हैं अब उन लोगों के भी एग्ज़ाम होंगे। मैंने जैसा बताया था कि पंद्रह मार्च के आसपास ही एग्ज़ाम हो जाएंगे। देखिए मल्टीटास्किंग स्टाफ की बात करें कि नेक्स्ट इसमें क्या होने वाला है। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि आपकी पहली बात तो फिजिकली देखिए इन एसेंशियल क्वालिफिकेशन में सिर्फ इसमें क्या मांगा था, आपका हाई स्कूल होना चाहिए या तो आईटीआई पास होना चाहिए। तो आपके पास सिर्फ इसकी डिग्री, सॉरी इसका डिप्लोमा जो भी आपने किया है वो उसके सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट और जिसके इनकम सर्टिफिकेट भी लगते हो जैसे, तो वो सब सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। तो नेक्स्ट प्रोसेस में आपको अलग से कुछ नहीं करना है, आपके मेल पर या हो सकता है नोटिस के द्वारा ही बता दिया जाए, कुछ ऐसी चीज़ें आएंगी कि नोटिस आएगी कि आपको सबको एक दिन वहाँ पे जाना है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने हैं, तो सारी चीज़ें लगेंगी। सबसे बेहतर यही है कि अगर आप लोगों ने ग्रेजुएशन किया है, डिग्री नहीं हो तो यूनिवर्सिटी से निकलवा लीजिए, अभी भी वक्त है, वो चीज़ें हो जाएंगी। और ज्वाइनिंग भी आपकी जल्द होगी, बहुत वक्त नहीं लगेगा, क्योंकि कुछ समय पहले पेपर में भी आया हुआ था कि अप्रैल तक इन्हें पूरे वैकेंसी को क्लियर करना है। तो जो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के कैंडिडेट हैं जिनकी टाइपिंग होनी है तो वो भी मान के चलें कि उनका टाइपिंग होने के बाद रिजल्ट जल्द ही दे दिया जाएगा, ठीक है। और जिनके एग्ज़ाम नहीं हुए उनके मतलब मैक्सिमम ये पूरे वैकेंसी जो बाकी रह गए शेष अप्रैल तक कंफर्म पूरे हो जाएंगे, ठीक है। और एक चीज़ और है, जितने भी कैंडिडेट का नहीं हुआ है सिलेक्शन तो आप लोग और भी जो भी एग्ज़ाम है आप उसकी तैयारी करिए। इस बात को माना, मानना है कि आप लोगों ने जो भी एग्ज़ाम दिए थे, अगर प्रूफ होता तो कुछ चीज़ें और बेहतर तरीके से जाके अगेंस्ट की जा सकती थी। ना ही आपको पता है कि आप लोगों के पास आंसर की के लिए बुकलेट या कोई भी चीज़ ऐसी मटेरियल नहीं है, ठीक है? तो जो हो गया वो शो हो गया। अब आप लोग अपनी आगे की पढ़ाई करिए और ये इसके लिए परेशान ना हो कि जो रिज़ल्ट आए हैं फिर वो नए लिस्ट आएगी या कुछ भी। तो वो चीज़ मैं आपको क्लियर कर दे रही हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं होना है, ठीक? कोई लिस्ट नहीं आएगी, कोई वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी, जितने कैंडिडेट का है सिर्फ उतना ही है, ठीक है? और इसके बाद भी अगर आप लोग की कोई क्वेरी हो किसी भी एग्ज़ाम को लेकर तो आप लाइव सेशन में जुड़कर पूछ सकते हैं। और अगर किसी की कोई क्वेरी नहीं है तो सेशन में आने की कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी तो बता दिया जाएगा। यदि आप लोगों में से कोई कैंडिडेट होंगे कंबाइंड टेक्निकल सर्विस एग्ज़ाम के, जो कि 2016 की है, तो वो लोग भी लाइव सेशन में जुड़ सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ आपको इतनी चीज़ें बतानी थी क्योंकि आपके कल से ही चीज़ें आ रही थी कि नेक्स्ट प्रोसेस क्या होगा। उम्मीद है आपको नेक्स्ट प्रोसेस में क्या चीज़ें हो सकती हैं समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।